मंदिर से आने के बाद भूलकर भी न करें ये चार गलतियां, जीवन में आ सकती हैं परेशानियां। हिंदू धर्म में भगवान की पूजा को सबसे पवित्र माना गया है, इसलिए कोई भी इंसान गलती से भी भगवान की पूजा अर्चना में कोई गलती नहीं करना चाहता, क्योंकि माना जाता है कि गलत तरीके की गई पूजा से भगवान नाराज हो जाते हैं और व्यक्ति के जीवन में परेशानियां आ जाती है। आज हम ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जानेंगे कि वे कौन से काम हैं जो हमें पूजा करते हुए और मंदिर से वापस आते हुए नहीं करने चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। एक, प्रसाद को रास्ते में नहीं खाना चाहिए। मंदिर से मिलने वाले प्रसाद और जो प्रसाद आप घर से भगवान जी को चढ़ाने के लिए ले जाते हैं, उसे कभी भी मंदिर से वापस आते हुए रास्ते में नहीं खाना चाहिए। इससे आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। मान्यता के अनुसार मंदिर से मिले प्रसाद को अपने घर के प्रसाद में मिलाकर पूरे परिवार को बांटकर एक साथ ग्रहण करना चाहिए। दो, खाली लोटा वापस घर न लेकर आएं। मंदिर में जल अर्पित करने के बाद गलती से भी खाली लोटा घर लेकर ना जाएं, इससे घर में वृद्धि रुकती है। इसलिए जल अर्पित करते समय थोड़ा सा जल लोटे में अवश्य बचा लें। यदि भूल से सारा जल अर्पित कर दिया है तो मंदिर में मौजूद नल लोटे में थोड़ा सा जल जरूर भर लें। इसके बाद घर वापस आकर घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ जल बिखेरें, फिर पूरे घर में उस जल की छींटें मारें। Vastu टिप्स के अनुसार ऐसा करने से घर में सकारात्मकता आती है और सभी बिगड़े काम बनने लगते हैं। वास्तु के अनुसार जो व्यक्ति जल के लोटे से जुड़े इस नियम का पालन नहीं करता, उसे आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ता है। तीन, मंदिर में पूजा करते हुए न करें ये गलतियां। मंदिर में पूजा करते हुए हमें कभी भी जलते हुए दीपक से दूसरे दीपक को नहीं जलाना चाहिए। माना जाता है इससे भगवान नाराज होते हैं और पूजा का फल इंसान को नहीं मिलता है। पूजा करते हुए आप जो भी पूजन सामग्री भगवान को अर्पित करते हैं, उसमें जो भी सामग्री जमीन पर गिर जाती है उसे वापस से भगवान को नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसा करना भगवान का अनादर माना जाता है। साथ ही पूजा करते हुए अपने हाथों पर लगी पूजन सामग्री को भी पूजा स्थल पर नहीं साफ करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान नाराज होते हैं और पूजा खंडित हो जाती है। चार, मंदिर से घर आकर न धोएं अपने पैर। जो व्यक्ति मंदिर में पूजा करने के बाद जब वह घर आता है तो उसे गलती से भी पैर नहीं धोना चाहिए, इससे अशुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर के सभी पुण्य शून्य हो जाते हैं।
और व्यक्ति को शुभ परिणाम की प्राप्ति नहीं होती है। इसलिए अगर आप मंदिर से घर आकर पैर धोते हैं तो ऐसा करने से बचें। भूल कर भी मंदिर में न करें ये गलतियां, बढ़ सकती है आपकी मुश्किलें। एक, अक्सर मंदिर में ज्यादा भीड़ होने पर लोग भगवान के दर्शन करने के लिए एक दूसरे के आगे जाकर खड़े हो जाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। मंदिर में हमेशा भक्ति भाव के साथ ही जाना चाहिए। मंदिर भगवान के दर्शन और एक शांति प्राप्त करने का स्थान है, इसलिए वहां पर जाकर शांति पूर्वक आराम से पूजा करनी चाहिए। दो, जब मंदिर जाते हैं तो अक्सर लोग परिक्रमा भी करते हैं, लेकिन कई बार जानकारी न होने की वजह से लोग गलत तरफ से परिक्रमा करते हैं, जो सही नहीं रहता है। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार परिक्रमा हमेशा बाएं हाथ से शुरू करनी चाहिए और घूमकर दाएं हाथ की ओर परिक्रमा समाप्त करनी चाहिए। शिवलिंग की परिक्रमा करते समय ध्यान रहे कि जिस स्थान से जल बहता है उसे कभी नहीं लांघना चाहिए। तीन, मंदिर जाते समय चमड़े की बेल्ट, पर्स या चमड़े से बना कोई भी सामान लेकर अंदर नहीं जाना चाहिए। इसके पीछे धार्मिक कारण यह है कि चमड़े को जानवरों की खाल से बनाया जाता है, जिसके कारण चमड़े को अशुद्ध माना जाता है। पूजा के स्थान या पूजा में किसी भी तरह से चमड़े की वस्तु वर्जित मानी गई है। चार, ऐसा माना जाता है कि मंदिर में कभी भी भगवान की मूर्ति के एकदम सामने खड़े नहीं होना चाहिए। मंदिर में लगी हुई प्रतिमाएं विभिन्न मंत्रों से अभिमंत्रित होती हैं, साथ ही भगवान की प्रतिमा में से तेज ऊर्जा निकलती है, जिसे साधारण मनुष्य सहन नहीं कर सकता है। पाँच, मंदिर में जाकर लोग ईश्वर से प्रार्थना करते हैं और समस्त चीजों को भूलकर केवल ईश्वर में ध्यान लगाते हैं, इसलिए मंदिर में कभी भी जोर-जोर से बोलना या हंसना नहीं चाहिए। इससे और लोगों की पूजा में बाधा उत्पन्न होती है और आपको भी मंदिर जाने का पूर्ण फल नहीं मिलता है। छह, हिंदू धर्म में पैरों को धोने का विशेष महत्व बताया गया है। जब भी आप मंदिर पहुँचे तो अपने पैरों को पहले धो लें, इसके बाद ही अंदर प्रवेश करें। कभी भी बिना पैर धोए प्रवेश नहीं करना चाहिए। सात, कई लोगों की आदत होती है कि सामने से अपने आराध्य के दर्शन करने के बाद मंदिर के पीछे जाकर पूजा अर्चना करते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपके द्वारा की गई पूरी पूजा का फल निष्फल हो जाता है। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यहाँ मुहैया सूचना सिर्फ मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। यहाँ यह बताना जरूरी है कि Bhakti Gyan Saagar किसी भी तरह की मान्यता, जानकारी की पुष्टि नहीं करता है। किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह लें।